Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज काफ़ी दिनों के बाद मैं अपने पुराने स्टूडियो से वीडियो शूट कर रहा हूं और ये एक इंपॉर्टेंट वीडियो भी है। अब फ्रेंड्स देखिए, जब भी हम लोग Bike के एक बेहतर मेंटेनेंस की बात करते हैं तो इनके मेंटेनेंस से जुड़ी हुई जो इंपॉर्टेंट बड़ी बड़ी बातें हैं वो तो हर कोई फॉलो कर लेता है, लेकिन बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी मेंटेनेंस की बातें होती है जो कि अक्सर बहुत सारे मैकेनिक सर्विसिंग के वक्त इग्नोर करते हैं, नज़रअंदाज करते हैं और आप भी उस पर गौर नहीं करते क्योंकि आपको उसके इंपॉर्टेंस की जानकारी नहीं होती है। और कई बार इन छोटी-छोटी बातों की वजह से एक तो Bike और उसके engine को तो नुकसान होता ही है, लेकिन कई बार जो राइडिंग है वो अनसेफ भी हो जाती है। तो मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि मेंटेनेंस से जुड़ी हुई बड़ी से बड़ी लेकिन छोटी से छोटी बातें भी आप तक पहुंचाऊं और ऐसा ही आज का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है। अब फ्रेंड्स देखिए, आज के टाइम पे बाइक्स में Disc brake का होना बहुत ही नॉर्मल सी बात है। बहुत सारे Bike में सिर्फ फ्रंट में Disc brake को दिया जाता है, बहुत सारे Bike में फ्रंट और रेयर दोनों तरफ में Disc brake को दिया जाता है। और जब इन ब्रेक्स के मेंटेनेंस की बात होती है तो मैक्सिमम लोग जस्ट दो चीजों पे ही ध्यान देते हैं। एक है कि जो Disc brake system दिया गया है उसमें जो ब्रेक शू है वो किस कंडीशन में है और दूसरा जो ब्रेक का वायर है वो किस कंडीशन में है। लेकिन अगर आपके Bike में Disc brake system को दिया गया है तो आपको एक तीसरे चीज का भी ख्याल रखना चाहिए जो कि है brake fluid, क्योंकि जो Disc brake system होता है उसके प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए ये जरूरी होता है कि जो brake fluid है एक तो सही क्वांटिटी में अवेलेबल हो, दूसरा सही क्वालिटी में भी अवेलेबल हो। और इसको लेकर ही अक्सर बहुत सारे लोग चूक कर जाते हैं। अक्सर मैकेनिक देखिए गौर नहीं करेंगे, वो उनका जो टेक है, लेकिन चूंकि इंपॉर्टेंस आपके लिए और आपका राइडिंग सेफ होना चाहिए इसलिए आपको ध्यान में देना है। बेसिकली मैं यहां पे बात करने वाला हूं कि जो brake fluid है उसकी जो क्वांटिटी है वो सही होनी चाहिए। और अगर आपके Bike में फ्रंट में ब्रेक दिया गया, Disc brake को दिया गया है, तो आप गौर करोगे कि हैंडल बार के ऊपर में आपको जो Disc brake का जो brake fluid का रिजर्वायर है वो आपको देखने को मिलेगा। और अगर पीछे में भी Disc brake दिया गया है तो आप पीछे साइड में देख लोगे कि आपको जो brake fluid का रिजर्वायर देखने को मिलता है। फ्रंट की बात कर ले तो आप गौर करोगे कि वहां पे ग्लास को दिया जाता है जहां पे मिनिमम की मार्किंग की हुई होती है, और ऐसे ही जो पीछे वाला brake fluid का रिजर्वायर है वहां पे भी मिनिमम की मार्किंग होती है। अब देखिए brake fluid कितना अवेलेबल है, कहीं वो मिनिमम की जो मार्किंग है उससे कम तो नहीं हो गया है, ये मेक श्योर की करने की जिम्मेदारी आपकी होती है, क्योंकि हर कुछ जो है जितना कुछ मेंटेनेंस की बातें हैं वो मैकेनिक के ऊपर में छोड़ देना सही नहीं होता है, क्योंकि मैकेनिक एक दिन में बहुत सारी गाड़ियों को हैंडल करता है तो आपको प्रॉब्लम बताना पड़ता है, क्योंकि मैकेनिक एक डॉक्टर है, आप मरीज हो, आपकी गाड़ी जो है वो मरीज है, तो आपको बताना पड़ता है प्रॉब्लम क्या क्या है, वो ठीक कर देता है। लेकिन कुछ चीजें जो आप गौर नहीं करते हो या नहीं बता पाते हो तो वो देखता भी नहीं है। और ऐसा ही कुछ brake fluid के साथ अक्सर देखने को मिलता है, brake fluid कम हो जाता है, brake fluid की जो क्वालिटी है वो भी खराब हो जाती है और आगे जाके एकदम से जो ब्रेक फेलियर या जो ब्रेक सही तरीके से नहीं काम करते हैं उसका जो टेंशन है वो भी देखने को मिल जाता है। तो सिंपली आपको जस्ट अपने Bike को एक सीधा खड़ा करके देख लेना है कि जो Brake fluid का जो मिनिमम की मार्किंग है, जो लाइन दिया गया है, उससे नीचे तो नहीं है। अगर नीचे है तो फिर आप टॉपअप करा ले। अगर Brake fluid चेक होने पे जो खराब निकलता है तो पूरा का पूरा Brake fluid को जो है वो आप क्लीन कर ले। ऐसा आप आगे और पीछे दोनों ब्रेक में जो Brake fluid की मार्किंग है वहां पे जरूर से कर ले। फ्रेंड्स, बहुत ही छोटी सी बात है, लेकिन ब्रेक्स का इंपॉर्टेंस हमारे Bike, Scooter, दूसरी किसी भी गाड़ियों में कितना ज्यादा है ये आप सबको पता है। तो प्लीज आप इस चीज का ख्याल रखें, खुद से ही टाइम टाइम से जो Brake fluid का लेवल है उसे चेक करते रहे और कम होने पे आप उसे जरूर से टॉप अप या चेंज कराते रहे। वैसे ये रिकमेंडेड होता है कि जनरली देखा जाता है कि आपको हर थर्ड या फोर्थ सर्विसिंग में जो Brake fluid है उसे चेक कराना चाहिए, और अगर आप कम अपनी गाड़ी को चलाते हो तो फिर भी एक साल में एक बार जरूर से आपको अपने Bike का जो Brake fluid सिस्टम है उसका जो Brake fluid है उसे चेंज कर देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, मुझे तो ये जो टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट लगा क्योंकि ये सेफ्टी से जुड़ा हुआ और मैं चाहता हूं कि आपकी राइडिंग, आप सबकी राइडिंग सेफ हो। तो आज का ये वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.